अब दोस्तों एक बाई फिर से स्वागत है आपका हमारे इस बायोपिक के सेगमेंट में आज की इस बायोपिक के सेगमेंट में हम आपको बताएंगे भोजपुरी के डारेक्टर राजकुमार आरपांडे की बायोग्राफी और इनकी बायोग्राफी जानने की डिमान की निखिल यादोने तो निखिल राजकुमार आरपांडे की बायोग्राफी आपकी डिमान पर राजकुमार आरपांडे का जन 6 अक्टूबर 1972 को उत्तर प्रदेस में हुआ ये फिलाल कांदी वाली मुंबई में रहते हैं राजकुमार आरपांडे भोजपुरी फिल्म इंडेस्ट्री के प्रेड्यूसर है, स्किन राइटर है, मुजिक कम्पोजर है, प्रोड्यूसर और डारेक्टर भी हैं। इसके अलावा ये गाने भी गाय करते हैं। दोस्तों, ये 1994 से बॉलिवुड और भोजपुरी में एक्टिव हैं। इन्होंने बॉलिवुड में भी बहुत सी फिल्में बनाई हैं। असिस्टन डारेक्टर के तौर पे। जैसे की सलामी, उधार की जिंदगी, रटन आफ ज्वेल थीफ, गंगा की कसम, कैदी। इनकी पह दिवाना, साथ सहीलिया, देवरा बड़ा सतावेला, नहरिया लूटा ए राचाजी। भाईया के ससुरारी में, ट्रक ड्राइबर, दुस्मनी, मैं नागिन, तू नगीना, सोगन गंगा मैया के, जीना तेरी गरी में, देवरा भल दिवाना, सहियां जी दिर्वा मांगी ल खून भरी माग, नागिन, डॉन, छोरक गंगा किनारे वाला, दोलारा, दोलन चाहीं पाकिस्तान से, ससुराल, दोलन चाहीं पाकिस्तान से टूर, ये भोजपुरी फिल्म इंडस्ट्री के ऐसे डारेक्टर हैं, जिनोंने भोजपुरी फिल्म इंडस्ट्री को एक अलाम प कंपणी भी है जिसका नाम है सायदिव फिल्म्स दोस्तों राजकमार पांडे ऐसे सीनियर वाइस प्रेशिडंट है इंडियन फिल्म एंड टेली विजन के बात करते हैं इनके फैमली की दूंके फैमली में इनके एक बेटे हैं जिनको तो आप सबी जानते हैं फ्रिदी, पांडे, चिंटू और इनके एक बेटी हैं छोटी उसके साथ ही इनका पूरा फैमिली कांदी वाली मुंबी में ही रहता है पर ये भोशपुरी के ऐसे डारेक्टर हैं जिन्होंने भोशपुरी फिल्म इंडिस्ट्री के लिए बहुत कुछ किया है तो राजकुमार आरपांडे, कॉंग्रेट्स और आल दी बेस्ट पॉर योर नेक्स्ट अपकमिंग फिल्म, दोलहन चाही पाकिस्तान से टू दोस्तो अगर आपको ये बायोपिक का सेग्मेंट पसंद आया तो लाइक करें और अगर आप भी जानना चाहते किसी स्टार, प्रोडियूसर और डायरेक्टर की बायोग्राफिक तो हमें नीचे दिएके कमेंट में जरू लिखें थैंक्स फर वाचिंग